आपने लाइफ चेंजिंग सेमिनार्स तो बहुत देखे होंगे, लेकिन क्या आपने life changing video देखी है? तो गाइज आज की ये वीडियो आपके लिए लाइफ चेंजिंग होने वाली है, क्योंकि आज एक ऐसा टॉपिक आपके लिए आसान हो जाएगा जो दुनिया के लिए मुश्किल और समस्या बना बैठा है। गाइज English को हवा बनाया गया है, है नहीं, सीखना बहुत ही आसान है, लैंग्वेज ही तो है। आज मैं आपको एक super duper formula de rahi hoon जिसकी वजह से आपको English आसान लगने लगेगी। अगर आपने इसे अप्लाई किया, अगर आपने इस Formula को अपना लिया तो आपकी लाइफ चेंज होगी और इसीलिए ये वीडियो आपके लिए life changing video होगी। तो गाइज इन सब चीज़ों का वादा कर सकती हूँ मैं आपसे कि आप अच्छी English बोलेंगे, आप फ्लुएंट English बोलेंगे और आप अच्छी English लिखेंगे भी, लेकिन उसके लिए आपको वादा करना होगा कि आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे। तो गाइज क्या आप जानते हैं 555 Formula होता क्या है? क्या आपने कभी सुना है? अगर सुना होगा तो मेरे ही मुंह से सुना होगा, क्योंकि मैंने तीन महीने पहले ये Formula चैनल पर पोस्ट किया था एक वीडियो में जिसका नाम था थ्री इजी स्टेप्स। उसके अंदर ये Formula है और अब तक उन्नीस लाख लोग इसका फ़ायदा उठा चुके हैं और वो उन्नीस लाख लोग अच्छी English बोल रहे हैं। आप वहां जाकर देख सकते हैं, ढेरों कमेंट्स हैं हज़ारों की संख्या में, जिसमें कि यही कहा जाता है कि जी हाँ, ये Formula काम करता है और लोगों ने उस चैलेंज को एक्सेप्ट किया है, अपनाया है, देखा है। तो गाइस आप क्यों देर कर रहे हैं? अब आपके मन में एक सवाल तो आ ही रहा होगा कि अगर मैं ये Formula बता चुकी हूँ तो आज फिर से क्यों लेकर आई हूँ? तो गाइस आप सभी के लिए, गाइस पिछले पच्चीस से तीस दिनों के अंदर पंद्रह लाख नए लोग जुड़े हैं मुझसे, तो मुझे डर था कि कहीं ऐसा ना हो कि ये वाला Formula आपके सामने ना आया हो, शायद आपने वो वीडियो ना देखी हो। तो बस मैं ये चाहती थी कि आप सभी इस Formula को जानें और इसे अप्लाई करें, इसी तरीके से अपनी English की प्रैक्टिस करें ताकि आप अच्छी English बोल सकें। तो guys my name is Kanchan, you are watching me on English Connection. Guys आगे बढ़ने से पहले ये भी मैं आपको बता दूं कि ये एक प्रैक्टिकल Formula है, ऐसा नहीं है कि किताबी है या बड़ी-बड़ी बातें कर रही हूँ मैं यहाँ पे। ये Formula एक्चुअल में काम करता है क्योंकि प्रैक्टिकली इसे मैंने पहले अपनाया है, देखा है कि यस इसका रिजल्ट आता है, तभी मैं आपके सामने इसको लेकर आई हूँ। बिना चेक किए मैं इसको आपके सामने नहीं रख रही हूँ। तो आंख बंद करके इसे आप अप्लाई करके देखिए, इसे यूज़ करके देखिए, आप खुद पाएंगे। एटलीस्ट आप इतना तो कर ही सकते हो कि एक महीने इस चीज़ पर अमल कर लो, एक महीने तक इस चीज़ पर फोकस्ड रहो। अगर आपको चेंज ना दिखे तो आप इसको छोड़ देना, बट पक्का आपको चेंज दिखेगा। देखिए ये काम कैसे करता है। ये जो 555 Formula है इसमें थ्री फाइव्स हैं और इन्हीं का कमाल है। First five says five days a week, एक हफ्ते में पाँच दिन। दूसरा फाइव कहता है फाइव वोकैब्स अ डे, एक दिन में पांच वोकैब निकालनी है आपको। और तीसरा कहता है फाइव टाइम्स प्रैक्टिस, तो आपको हफ्ते के पाँच दिन देने हैं और हर एक दिन आपको पाँच पाँच वोकैब्स निकालनी हैं और हर एक वोकैब की आपको पाँच पाँच बार प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस कैसे करनी है ये इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि आपने सीखा वेटरन, तो आपने बोला veteran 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 veteran. ये कोई प्रैक्टिस नहीं होती। मैं आपसे सेंटेंसेस बनवाऊंगी। तो सेंटेंस से याद आया, अगर आप सेंटेंस नहीं बना पाते तो टेंस वाली वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। एक घंटे में आप सारे टेंसेस सीख लेंगे, तो आप सभी तरीके के सेंटेंसेस भी बना लेंगे टेंस वाले, ठीक है। तो गाइज ये रहा आपके सामने एक आर्टिकल। ये आर्टिकल कल का है जो कि आज मैं आपके सामने लेकर आ रही हूँ, ताकि आप समझ सके कि आपको वोकैब्स निकालने कैसे हैं। देखिए, मैं आर्टिकल से वोकैब्स निकाल रही हूँ क्योंकि मुझे पढ़ना पसंद है। अगर आपको पढ़ना पसंद नहीं, आप सुनना पसंद करते हैं तो आप वहाँ से वोकैब्स निकालें। ओवरऑल आपको ये ध्यान रखना है कि आप क्या पसंद करते हैं, अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग चीज़ में जाइए, वहाँ से आपको पांच नई वोकैब्स निकालनी हैं, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा कि आपको नई वोकैब्स निकालनी है, न्यू, या तो न्यू हो जिसके बारे में आपने सुना नहीं, या फिर आपको जिस पे डाउट हो वो वो आपको निकालना है। तो ये आर्टिकल है जो कि अमिताभ जी के बारे में है। Amitabh reveals why he rehearses multiple times for films. वो मूवीज़ में लाइंस को बार बार क्यों रिहर्स करते हैं, इस बारे में उन्होंने बताया। तो गाइज आगे बढ़ेंगे और कैसे ये ट्रिपल फाइव Formula काम करेगा समझते हैं। Actor Amitabh Bachchan has spoken about why he rehearses his lines over and over again for films, ठीक है। So actor Amitabh Bachchan has spoken about, उन्होंने किस बारे में बताया, why he rehearses his lines, क्यों वो अपनी लाइंस को रिहर्स करते हैं ओवर एंड ओवर अगेन। इसका मतलब क्या होता है, अगर ये चीज़ आपको नहीं लगी तो यही तरीका है आपके वोकैब्स निकालने का। जी हाँ, ओवर एंड ओवर अगेन ये एक फ्रेज हो गया, ये आपको कहीं लिख लेना है। सबसे पहले तो अंडरलाइन करना है जहां आप पढ़ रहे हैं, ठीक है। अंडरलाइन करते जाइए इसी तरीके से, फिर लास्ट में आपको पांच वोकैब्स लिख लेनी है। तो आपको ओवरऑल पांच चाहिए यहाँ पे, इसका ध्यान रखिएगा। उसके बाद पढ़ना छोड़ दीजिएगा। आपको पांच नई वोकैब्स निकालनी है। जब तक आपको पांच नहीं मिल जाते आप पढ़ते रहिए, कुछ सुन रहे हैं तो सुनते रहिए। तो during a recent interview with चेहरे, आगे नाम लिखे हुए हैं लोगों के, ठीक है, ये हमें एक मिल गया, हमने अंडरलाइन कर लिया। आगे बढ़ते हैं। Taking to Instagram, Amitabh Bachchan shared a clip from the interview. अब यहाँ क्या है कि अमिताभ बच्चन ने इंटरव्यू की एक क्लिप शेयर की, लेकिन क्या लिखा है, टेकिंग टू इंस्टाग्राम, इसका क्या मतलब है? तो ये भी नया लगा, ये भी हमने अंडरलाइन कर लिया। फिर आगे बढ़ते हैं। During the conversation Imran talked about Amitabh's बड़प्पन, that is goodness, and added that the veteran actor. अगर आपको ये नया लगे तो आप इसे अंडरलाइन कर लें। वेटरन का मतलब होता है अनुभवी व्यक्ति। मेरा मतलब ये है कि मेरे लिए ये नया नहीं है, बट अगर आपके लिए नया है तो आप इसे अंडरलाइन करोगे।
या फिर आपको कंफ्यूजन है कि इसका क्या मतलब हो सकता है। एक्टर आप जानते हैं, वेटरन एक्टर जिसे बहुत ज़्यादा अनुभव हो, इसलिए मतलब अनुभवी व्यक्ति, तो उसके लिए यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से आगे बढ़ते जाएंगे तो हमें अभी दो मिल गए मेरे, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, I have grown up watching his films. तो यहाँ पे ग्रोन अप मिल गया, ये एक फ्रेजल वर्ब है। अब आप सोच रहे होंगे मैंने बात की वोकैब्स की, लेकिन मैं कहीं फ्रेजल वर्ब्स, कहीं पर फ्रेजेस, मैं कुछ भी अंडरलाइन कर रही हूँ। तो गाइज अगर आप ये सोच रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ वर्ड मीनिंग आप सीख लेंगे तो अच्छी English बोलेंगे, तो आप बिल्कुल गलत हैं। सिर्फ और सिर्फ वर्ड मीनिंग से काम नहीं बनता। आपको फ्रेजेस यूज़ करने चाहिए, आपको फ्रेजल वर्ड्स यूज़ करने चाहिए, आपको एक्सप्रेशंस यूज़ करने चाहिए, इडियम्स यूज़ करने चाहिए, कोलोकेशंस यूज़ करने चाहिए, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो आपको जो भी चीज़ नहीं मिले, चाहे वो फ्रेज़ हो, फ्रेजल वर्ब हो, आप उसे अंडरलाइन करते जाएं, तभी आप अच्छे English बोल पाएंगे। तो यहाँ एक फ्रेजल वर्ब मिला ग्रोन अप। फिर कहा गया I didn't want to mess up the first day of shoot with him. तो यहाँ भी एक फ्रेजल वर्ब मिला मेस अप। फिर I didn't want to forget my lines, I mugged up my lines. ये भी नया है मग्ड अप, ठीक है, मैंने कभी इसे यूज़ नहीं किया तो मैंने इसे भी अंडरलाइन कर लिया। तो मुझे अब पांच मेरे वोकैब्स मिल गए जिस पर मुझे काम करना है। तो आपने क्या देखा, फाइव डेज अ वीक का आपने पहला दिन उठा लिया, ठीक है, काम करना शुरू कर दिया। अब आपने एक दिन में पांच वोकैब चूज़ कर लिए। अब पढ़ना हम बंद कर देंगे, आगे और भी चीज़ें हैं लेकिन क्योंकि पांच मिल गए हैं तो हम आगे नहीं पढ़ेंगे। तो हमने पांचों को एक जगह लिख लिया। तो पहले आपने अंडरलाइन किया, फिर एक जगह पर लिख लीजिए। अब आपने एक जगह पर लिख लिया, अब हम एक एक करके आगे बढ़ते जाएंगे। तो गाइज यहाँ मैं आपको एक बात बता दूं कि मैंने आर्टिकल से उठाया, आपको न्यूज़ पसंद हो आप वहाँ सुन रहे हो उससे उठाएं, आपको क्रिकेट पसंद हो क्रिकेट वाली खबरें पढ़ें वहाँ से वो कैप्स निकालें। अगर आप इसमें भी लेज़ी फील कर रहे हैं कि मैं कहाँ जाऊँ कहाँ से वो कैप्स निकालूंगा, तो मेरे शॉर्ट्स देख लिया कीजिए, सुबह शाम आपको शॉर्ट्स मिलते हैं, वहाँ से आप वो कैप्स निकाल लें, वहाँ से नई पाँच चीज़ें निकाल लें और उस पर काम करें। बस आपको पाँच काम करने ही करने हैं, आपको पाँच चीज़ें निकालनी ही निकालनी है, ठीक है। तो अब पहला आ गया ओवर एंड ओवर अगेन। अब इस पर हमें पांच बार प्रैक्टिस करनी है, वो कैसे होगी? तो सबसे पहला प्रैक्टिस होगा कि आपको उसकी मीनिंग निकालनी है, कैसे निकालें। तो गाइस जब आपने अंडरलाइन कर लिया, उसको एक जगह लिख लिया, तो अब आप इसको टाइप करेंगे गूगल पे। गूगल पे जाइए, over and over again type कीजिए और किसी डिक्शनरी में एंट्री ले लीजिए। डिक्शनरी में जाएंगे तो आपको इसका मतलब भी मिलेगा, इसके साथ आपको सेंटेंसेस भी मिलेंगे। आपको थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी, कहा जाता है ना नो पेन नो गेन, तो गाइस थोड़ी मेहनत तो आपको डालनी ही पड़ेगी। फिर देखिए इसका कमाल किस तरीके से होगा, कैसे आपको चीज़ें मिलेंगी वो आप देखते जाइए, बिल्कुल मैजिकल वे में काम होगा। तो आपने ये टाइप किया, आपको आंसर मिला बार बार, ठीक है। अगर आप English टू हिंदी डिक्शनरी में जाते हैं तो आपको हिंदी में अर्थ मिलेगा, वरना English में मिलेगा। अगर आप समझ पाते हैं तो वहाँ से ही उतार लीजिए। तो आपको इसका मतलब मिला बार बार, तो आप बार बार के लिए बोलते हैं अगेन एंड अगेन, अब से आप क्या बोलेंगे, ओवर एंड ओवर अगेन। उसके तो एक काम आपने ये कर लिया। अब उससे जुड़ी भी कुछ जानकारी मिले तो वो भी लिख लीजिए, ठीक है।
तो जब मैंने डाला ओवर एंड ओवर अगेन तो मुझे मिला कि हम सिर्फ ओवर एंड ओवर भी बोल सकते हैं। मतलब वहाँ पे कुछ इस तरीके से लिखा था अगेन ब्रैकेट में। जब इस तरीके से दिखे इसका मतलब है चाहे तो आप इसे यूज़ करें चाहे तो ना यूज़ करें। तो मुझे दो चीज़ें मिल गई, मैं चाहूँ तो बोलूँ ओवर एंड ओवर अगेन या बोलूँ ओवर एंड ओवर, ठीक है। तो अगेन एंड अगेन की जगह ये बोलेंगे, फैंसी वे हो गया, दो काम हो गए, दो प्रैक्टिस, ठीक। अब सेंटेंसेस बना लेते हैं। जब सेंटेंसेस बनाने की बात आती है तो थोड़ा सा मुश्किल लगता है, तो पहले तो आप वही सेंटेंस लिखें जो वहाँ पर आपने देखा, जहाँ पे आपने सुना, वो सबसे पहले आप लिख लेंगे। तो he rehearses his lines over and over again, ये आपने लिख लिया, ठीक है। इससे क्या है कि जब कभी आप इसे फिर से पढ़ेंगे, रिवाइज करेंगे, तो आपको वो आर्टिकल भी याद आ जाएगा, कोरिलेट कर पाएंगे आप आराम से। तो एक तो आपने ये लिखा, तीसरी प्रैक्टिस हो गई। अब आप अपने से सेंटेंस बनाने की कोशिश कीजिए। अगर आप अपने से बना लेते हैं, ठीक है, इनिशियल लेवल पे अगर आप नहीं बना पाते हैं तो डिक्शनरी में जो एग्जाम्पल्स दिए हैं वहीं से उतार लीजिए। They keep asking the same questions over and over again, वो बार बार वही क्वेश्चन पूछते रहते हैं, ठीक। एक और सेंटेंस बनाने की कोशिश कीजिए, नहीं बन पाता तो डिक्शनरी से ही उतार लीजिए। I watch Kanchan's videos over and over again और I watch Kanchan's video over and over, ये आप न भी यूज़ करें तो भी चलेगा। क्लियर? तो आपने क्या किया, एक वर्ड पे पांच बार प्रैक्टिस कर ली, तीनों फाइव को आपने यूज़ कर लिया। लेकिन अभी आपने एक ही वर्ड के साथ ऐसा किया है, अगला जो है, अगला जो आपने फ्रेज पाया है या फ्रेजल वर्ब पाया है उस पर भी तो काम करना है। तो हमने क्या देखा था, टेकिंग टू इंस्टाग्राम। तो असल में जब आप इसे गूगल पे डालेंगे तो आपको क्या मिलेगा कि जब आप टेक टू के साथ इंस्टाग्राम या कोई भी सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, इसका मतलब होता है पर जाकर या फिर का यूज़ करके, मतलब ओवरऑल उसका यूज़ करके। तो जैसा कि लिखा हुआ था वो हम देखेंगे। अब क्या है, पहला काम आपने ये कर लिया, दूसरा काम है कि जब भी कोई वर्ब मिले, अब यहाँ टेकिंग टू है, टेक है ना वर्ब, तो हमेशा उसकी सेकेंड और थर्ड फॉर्म भी आप लिखें, क्योंकि कई बार सेकेंड और थर्ड फॉर्म बहुत ट्रिकी हो जाते हैं, वहाँ गलतियाँ होती हैं। तो पहला काम आपने अर्थ निकाला, दूसरा काम इसको हम बोलेंगे, ये दूसरा काम है, ठीक है। दूसरे काम में आप सेकेंड और थर्ड फॉर्म लिख लें, तो टेक का टुक होता है और थर्ड होता है टेकन, ठीक। एक ये काम हो गया। अब तीन एग्जाम्पल्स बना लेंगे हम। टेकिंग टू इंस्टाग्राम, पहले तो वही लिख लिया, Amitabh Bachchan shared a clip from the interview. तो यहाँ क्या हो गया कि इंस्टाग्राम पर जाकर या इंस्टाग्राम का यूज़ करके, क्लियर। अब हमने जहाँ डाला वहाँ से हमने सेंटेंस उतार लिया, he took to Twitter and wrote something, ठीक, वो ट्विटर का यूज़ करके या ट्विटर पर जाकर उसने ऐसे ऐसे किया, ठीक। They had taken to social media and spread the rumour, ठीक, अफवाह फैलाई। तो इस तरीके से आपने देखा कि हम किस तरीके से इनका यूज़ करते हैं, ये क्लियर हो गया, पांच बारी यहाँ पे प्रैक्टिस हो गई।
अब एक एक और आपको मैं तरीका बता दूं, इन केस आप इतनी चीज़ें नहीं निकाल पाते या नहीं मिल रहा है तो आप एटलीस्ट उसी सेंटेंस को पांच बार लिख दीजिएगा जो आपने वहाँ से उठाया है। मेरा मतलब ये है कि उसको इतनी बार यूज़ कर लें कि वो आपके यहाँ ब्रेन में सेट हो जाए, आपको हमेशा याद रहे, आप उस चीज़ को रिकॉल कर पाएँ आगे फ्यूचर में, इसलिए पांच बार की प्रैक्टिस आपसे बोल रही हूँ। फिर आता है ग्रो अप, इसका मतलब होता है बड़ा होना, ये एक फ्रेजल वर्ब है। पहले तो सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म निकाल लेंगे, तो सेकेंड है ग्रू अप और थर्ड है ग्रोन अप। तो ये एक काम, दूसरा काम ये। अब एग्जाम्पल्स, तो पहला तो वही उतार लिया, I have grown up watching his films means उसकी फिल्म देखते हुए मैं बड़ा हुआ हूँ। She grew up in America but I grew up in India. वो अमेरिका में बड़ी हुई थी लेकिन मैं इंडिया में बड़ी हुई थी। My daughter is growing up, मेरी बेटी बड़ी हो रही है। ये मैंने बना लिया, ये मैंने कहीं से उतार लिया। समझ रहे हैं आप कि बस आपको पांच चीज़ें करनी है। अब आ गए मेसअप। मेसअप का मतलब होता है बिगाड़ देना। Second form messed up, third form भी मेस्ड अप, तो ये तो ईजी है, ठीक। अब आगे एग्जाम्पल्स वही पहले उतार लिया। I didn't want to mess up the first day of shoot with him, मतलब कि मैं शूट का पहला ही दिन बिगाड़ना नहीं चाहता था, ये इमरान बोल रहा था, ठीक है, तो वहाँ से ये उठाया था हमने। अब हम इस पर बनाएंगे I really messed up this time, इस बार मैंने सब बिगाड़ दिया, बिगाड़ दिया या गड़बड़ कर दिया, इसका ये मतलब होता है। She messes up every time, हर बार वो गड़बड़ कर देती है। तो देखा कैसे आप सेंटेंसेस फॉर्म करने लगेंगे। नहीं कर पा रहे हैं तो जब उतारा है तो ये तो दिख रहा है ना कि शी के साथ मेसेज आया, फिर अप आया, एवरी टाइम आया, बार बार करते करते आदत बनेगी। फिर आते हैं अगला मग अप। मग अप का मतलब होता है रट डालना। जो रट्टा मारते हैं ना, कल एग्जाम है आज रट लिया, कल जाके एग्जाम दिया है, उसके लिए क्रैम भी बोलते हैं, क्रैम या मग अप। तो सिनोनिम मिल जाए मतलब उसका पर्यायवाची, तो वो भी लिख लें। तो अभी क्या इसकी सेकेंड फॉर्म मग्ड, आपने देखा वहाँ मग्ड ही लिखा था, ये कर लिया। अब एग्जाम्पल में एक उतार दिया, I mugged up my lines, मतलब मैंने मेरी लाइंस रट ली। अब you just need to mug up a few details, ये हमने डिक्शनरी से उतार लिया। I need to mug up on my history before tomorrow's exam. अब देखिए डिक्शनरी में एक और फ़ायदा हुआ कि जब मैंने वहाँ मग अप डाला तो वहाँ पे ये भी एक एग्जाम्पल मिला जिसमें ब्रैकेट में ऑन था, तो इससे मुझे पता चला कि जब सब्जेक्ट है तो हम ऑन का भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो करें चाहे तो ना करें। मैं बोल सकती हूँ I need to mug up on my history या I need to mug up my history. तो ये भी एक नई चीज़ मिली। इस तरीके से आपने एक पूरा तैयार कर लिया अपनी कॉपी में, डायरी में, जहाँ कि आप उसे फिर से देख सकते हैं। तो गाइस चाहें तो आप इसे लिखें, अगर आप कंप्यूटर पर देख रहे हैं तो कॉपी पेस्ट भी कर लें, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप अपने हाथ से पेन से लिखें, क्योंकि लिखेंगे तो कहीं ना कहीं आपके माइंड में चलता रहेगा और अच्छे से आपकी तैयारी हो जाएगी। तो अब क्या करना है वीकेंड्स पे, गाइस मैंने मंडे टू फ्राइडे का आपको प्रोसीजर बता दिया और आप सभी वो करने वाले हैं, बहुत ही कमाल का फ़र्क दिखेगा, ज़रूर से करिएगा।
अब वीकेंड्स पे क्या करना है, आपको रिवीजन करना है। जी हाँ, अब आपको रिवाइज करना है वीकेंड्स पे, लेकिन वीकेंड्स पे फन वे में करेंगे, टेंशन नहीं लेनी है आपको, कुछ सर्च वर्च नहीं करना, परेशान नहीं होना है, सिर्फ और सिर्फ आपको उन्हें देख लेना है। जो आपने मंडे टू फ्राइडे लिखा है ना, बस उन्हीं को आपको देख लेना है वीकेंड्स में, एक बार सैटरडे एक बार संडे। तो ध्यान देंगे, आप पाएंगे कि आप पाँच दिन में पाँच पाँच वोकैब तैयार करके आपने पच्चीस वोकैब तैयार कर लिए एक हफ्ते में, और उन 25 वोकैब्स के पाँच पाँच सेंटेंसेस बना के, मतलब पाँच पाँच बार प्रैक्टिस करके आपने लगभग 125 सेंटेंसेस भी बना लिए। ये वाला पार्ट ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, इवन मैं बोलूँगी, क्योंकि जब आप कोई चीज़ तैयार करते हैं तो वो आप भूल जाते हैं, लेकिन जब आप उसे रिवाइज करते हैं ना, बार बार देखते हैं ओवर एंड ओवर अगेन, तो वो चीज़ कहाँ सेट होती है, यहाँ। फिर आप उसे याद करते नहीं है, वो अपने आप याद हो जाती है। तो ये वही काम करेगा। तो जब आपने मंडे टू फ्राइडे तैयारी की और वीकेंड्स पे रिवाइज़ किया, फिर अगले हफ्ते यही किया, तीसरे हफ्ते भी यही किया, फिर चौथे हफ्ते यही किया, फिर क्या करना है कि एक हफ्ते ऐसा करना है कि चलो पूरा एक बार पढ़ लेते हैं, एक बार पढ़ना ही तो है, कहाँ मेहनत लगेगी, सिर्फ पढ़ना है जो लिखा हुआ है। तो बस सब कुछ रिकॉल कर पाएंगे आप। जैसे ही सब कुछ रिकॉल होगा, कोई नया आपको फॉर्मेशन दिखा था सेंटेंस का, वो भी रिकॉल हो जाएगा। आप नोटिस करेंगे तो पाएंगे कि वन वीक में आपने 25 वोकैब सीखी, तो उस हिसाब से वन मंथ में आपने 100 वोकैब सीख ली, उस हिसाब से वन ईयर में आपने 1200 वोकैब सीख ली। जहां लोग 300-400 वोकैब्स तैयार करने के लिए तरसते रहते हैं, इस तरीके से आपको पता भी नहीं चलेगा और एक साल में आप 1200 वोकैब्स तैयार कर लेंगे, और वो ऐसे वोकैब्स होंगे जो यहाँ सेट होंगे आपके, आपको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं होगी। तो उस हिसाब से तो आपने एक साल में 6000 सेंटेंसेस भी लगभग बना लिए, है ना, अमेजिंग। तो गाइज इस तरीके से आप इसे अप्लाई कीजिए अपनी लाइफ में और मुझे लिख के ज़रूर बताइए कि आप ये करने वाले हैं। तो अभी कमेंट सेक्शन में जाइए और लिख के बताइए कि आप इस Formula को अपनाने वाले हैं। तो गाइज ये Formula आपकी ज़िंदगी का एक ऐसा हिस्सा बनना चाहिए कि आप अपने आप से रोज़ पूछें, आज ट्रिपल फाइव किया क्या, अगर नहीं किया तो आगे कैसे बढ़ सकते हैं, जल्दी से करना है, अभी करना है। तो बस सुबह सुबह अगर ये कर लेंगे तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा, सारे दिन आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, जब मौका मिले यूज़ करते रहिए। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें और जल्दी से सबके साथ शेयर भी कर दें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप्स में शेयर कर दें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आगे की नोटिफिकेशंस आपको मिले और आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।